हाई दोस्तों नमश्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक नए वीडियो के साथ में आज हम एक बहुत ही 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 वीडियोज अलगलग के टॉपिक्स पर मिलने हो जाएं और आप लगातार हमारे वीडियोज के साथ चलते हुए अपने काम में, अपने कालवार में, अपने जीवन में सफलता प्राप करते हुए चलें दोस्तों मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ, उन लोगों के बारे में जो कहते हैं कि हमारी किस्मत खराब है जिन लोगों को ये लगता है कि मेरी किस्मत खराब है, मुझे सनी भारी है मंगल भारी है, राहू भारी है केतु भारी है, तो दोस्तों ये वीडियो उनके लिए बहुत महदो पुरून रहेगा और उनके फाइदे के लिए इस वीडियो में बहुत सारी जातारी मिलने वाली हैं तो बने रही है आप मेरे साथ में चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को आखिर किस्मत खराब क्यूं है और किसमत खराब है तो आपको क्या करना चाहिए दोस्तो किसमत किसी की खराब नहीं होती है किस मतलब कैसा मतलब बिचार किस बिचार से आप किस कारे को करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह किसमत कहलाता है दोस्तो किसमत अगर खराब होती किस्मत अगर लिखी गई होती तो इस धर्ती पर आने का कोई value नहीं होता यहाँ पर आने की कोई जरूट नहीं होती क्योंकि किस्मत से ही सब कुछ अगर चलता तो इस देश में, समाज में हार एक चीज अपनी वेवस्ताओं से चल रही होती अगर किस्मत से ही सब को चल रहा होता तो पाकिस्तान भारत के बॉर्डर के ओपर किसी तरह का तनाब नहीं होता अगर किस्मत से ही सब को चलता तो ना किसी को सीखने की जूर पढ़ती ना किसी को ड्राइवर बनने की जूर पढ़ती ना किसी को टीचर बनने की जूरूद पड़ती ना किसी को इंजिनियर बनने की जूरूद पड़ती ना किसी को आईकेस बनने की जूरूद पड़ती कोई कामून बिवस्ता नहीं होती कुछ भी नहीं होता क्योंकि सब कुछ किस्मत के बरोसे चलता जूट बोलने वाला जूट बोलके किसमत के बरोसे जीता सच बोलने वाला सच बोलने के बरोसे किसमत से जीता दोस्तो किसमत कैसा बिचार आपका है किस कार्या को करने के लिए ये किसमत पहलाता है फिर भी मैं दोस्तो आप से ही कहना चाहूँगा कि अगर किस्मत खराब आप मानते हैं तो आपको अपने बैपार को बदल देना चाहिए आपको कोई ऐसा बैपार करना चाहिए जिसमें टाइम मल्टिप्लिकेशन हो टाइम डुप्लिकेशन हो आपके साथ टीम बन जाए लोग आपके साथ काम करें क्योंकि दोस्तो किस्मत आपकी खराब है लोगों की जरूरी नहीं खराब हो अगर लोगों की ठीक है तो आपके साथ उनकी किस्मत मिलती हुई क्योंकि मेरी किस्मत अगर खराब है और मेरे साथ 50 लोग ऐसे काम कर रहे है जिरकि किस्मत बिल्कुल सही है तो दोस्तो मेरी किसमत अपने आप सही हो जाएगी इसका कहने का मतलब यह है किसमत खराब तब होती है जब वेटी अकेला कौन करता है जब टीम के रूप में काम करता है तो किसमत अपने आप सही हो जाती है दोस्तो मैं आपको सिजेशन दूँगा तो अगर आप जीवन में ये मानते हैं कि आपकी किस्मत खराब है, आपका कोई कारोबार नहीं चल रहा है, ट्रिडिशनल बिजनस से परिशान है, धंदे में लॉस हो रहा है, लगातार नुकसान होते हुए भी काम करना पड़ रहा है, आपका माल मार्केट में नहीं विग र है, माल बिटता है तो उधार चला जाता है, दिल रात काम नंदे से परिशान है, रात को नीद नहीं आती है, हर ताइम ये सोचने में मजबूर है कि कैसे कारोबार चलेगा, धंदा चलेगा, तो दोस्तों आपके पास एक बहुत बढ़िया सलूशन है, वो है नेक्ट वर्क मारकेटिंग, डायेट सेलिंग बिजनस, एक ऐसा बिजनस जिसके अंदर हजारों लोगों की टीम आप बना सकते हैं, करोड़ो रुबे का टर्नोबर आप कर सकते हैं, बस जानेए इस बिजनस के बारे में, देखें दोस्तों मैं आपको छोटे से उधार्ण के मादिया से ब करते हैं, जिनकी किस्मत खराब नहीं है, आप ऐसे लोगों को ढूढ़िए, जो लोग कहते हैं, जो बिजनस पर सक्सेस हैं, जो काम्याब हैं, जो आपको लगता है कि ये विक्ति बिल्कुल ठीक हैं, इनका धंदा बढ़िया चल रहा है, जिस व्यक्ति का धंदा से ही चल होगा, वो विक्ति अलग है, इस धंदी पर सबका बढ़िया धंदा चलने के पीछे कुछ कारण है, जिनका धंदा चल रहा है, या जिनका नहीं चल रहा है, कुछ लोग किस्मत के अच्छे होने के बाहुसूद भी धंदा नहीं चला पा रहे हैं, दोस्तों इन लोगों को आप अपने साथ लेकर आईए, एक बार इनको अपने बिजनस के बारे में बताईए, इस बिजनस के बारे में डायक सेलिंग के बारे में बताईए, पहले आप डायक सेलिंग के बारे में जाने हैं, डायक सेलिंग बिजनस को संदने के बार में, फिर आप ऐसे लोगों को ल इस बिजनस की एक खास बात है कि अगर आपको लगता है आपकी किसमत खराब है आपके सितारे खराब है आप काम्याब नहीं हो पा रहे हैं तो आप लोगों को अपने साथ लेके आए इनके किसमत के सितारे बुलंद हैं इनके बुलंद हैं तो आपके अपने बुलंद हो किर्म ईसंदा आब हुम आज की बात को खत्म कर रहे हैं मैं आप से फिर निबत meetings करूँा हमारे चैनल को सबस्क्राइब करिए हमारे चैनल में लगतार मिलने मेरे वीडियो आपको पहुंसते इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करने का जरूर कस्क करें और साथ में एक बैल आइकन है उसको भी जरूर दबादें ताकि आपको आने वाले वक्त में सबी वीडियो का नोटिपकेशन मिलता रहे थैंक यू बेरी मेंस दोस्तों जैहें